हेलो फ्रेंट्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इस्टेडे 26 पे और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे इन्वोरा मेंटल साइंस ठीक है तो इसके कुछ महत्पूर्ण टॉपिक्स वाई जो हम लोग बाते कर रहे थे इसमें पड़ाया था उससे भी रिलेटेट चीजों को हमने कराया है फ़र्स्ट यूणिट सेकेंड यूणिट तमाव चीजों ने कराया है तो इस unit में हम लोग जो बात करने वाले हैं या इस वीडियो में तो आपका एक महत्पूर्ण topic है ओजोन पर ठीक है ओजोन layer के बारे मैं आपको समझाएंगे ओजोन layer होता क्या है ओजोन layer की जो च्छरन है यानि कि उसका जो पतला हो रहा है तो उसका क्या कारण है उसके क्या प्रभाब पढ़ेंगे हमारे उपर और पढ़ रहे हैं उसको देखें और फिर उसको कम करने की कौन-कौन से उपाय की जा रहे हैं ठीक है आपको कोई भी टॉपिक पढ़ना है तो इसी आपको एक क्रोनोलोजी बैठाना है कि इसी क्रोनोलोजी में आ ठीक है इसलिए आप थोड़ा सा इस टेंडर अपना बढ़ाई है नंबर आपको अच्छा चाहिए तो इस टेंडर बढ़ाना होगा और तरीके से पढ़ना होगा जो तरीका हम अपनाया है अपने पढ़ाई के सब्सक्राइब कर लिजएगा लाइक कर दीजेगा वीडियो को सेर जडूर की जेगा तो देखिए ओजोन परत आखिर होता क्या है आपने सुना जडूर होगा ओजोन परत के बारे में तो देखिए ओजोन परत जो होता है न बच्चों ये प्रीथिवी जो हमारा है इसके बारे में पहले समझेए ये प्रीथिवी जो हमारा है इसके चारों और जानते हैं कि आप प्रिथवी के गुरुत्वा करसन बल के कारण पहली बात तो यही धियान में रखे है कि प्रिथवी के चार और गुरुत्वा करसन बल के कारण इसके चार और वायू मंडल फैला हुआ है ठीक है गुरुत्वा करसन बल के कारण अब यह वायू मंडल जो इसको उने बता है यह लगवग 20-30 km तक चोड़ा है यानिकि 20-30 km तक इसके चोड़ाई है तो इसको भी ध्यान में रखेगा लगवग लगवग हम बता रहे है एड़ेक्ट डाटा भी बता लेंगे बट इसको ध्यान में रखने के लिए तो यह इतना चोड़ा है बच्छों या मोटी परत है तो यह हमारे लिए क्या करती है यह मान लीजे हमारी प्रिथभी है यह आपका ओजून मतलब निकलती है ठीक है तो इसकी जो किरने एक निकलती है परावेगनिक किरन इतनी घातक है अगर वो डेरेक्ट हमारी प्रिथवी पर आ जाए ना तो हमको तवचा केंसर या जानवरों को भी तवचा केंसर नेतर से समंदित रोग हो सकता है जितनी भी जीव जन्तुअ इस प्रिथवी पर आप देखते हैं पेड़ पोधे देखते हैं सब पर इसका कुप्रभाब देखने को पड़ेगा कुप्रभाब का मतलबता है बुरा प्रभाब देखने को पड़ेगा अगर यह किरने यानि सुरी की प्रावेगनिक किरन डिरेक्ट हमारी प्रिथवी पर आ बरत्मान समय में ये देखा गया कि इसका यह बेंशन और को और मोटा जैसा बन जाएगा ठीक वैसे जो है मोटी है यह जब यहां से सुरी की किरने आती है इसके उपर तो यह इसको reflect कर देता है लेकिन यहीं सुरी की करने अगर डिरेक्ट हमारी प्रिथवी पर आ जाए तो हम लोग को और इससे हमारे उपर यही प्रभाप पड़ेगा कि हम लोग कई एक तरह के विमारी से ग्रसित हो जाएंगे तो ठीक है तो एक तरह से ओजोन लेयर जो है यह हमारी रक्षा के लिए बना हुआ है और प्रकिर्थी ने इसको खुद बनाया है तो यहीं चीज आपको समझाना थ उचाई पर 24 किलोमीटर मोटी जो है ओजोन गेस की परत पाई जाती है जो कि अभी तुरंद पताए कि प्रिथ्वी से 15 किलोमीटर उचाई पर जाईएगा वहां पर ऑजोन परत सुरी से प्रिथ्वी पर आने वाली हानिकार परावेगनी किरन है उससे हमारी रक्षा करती ह ओजोन परत प्रावेगनी किर्णों को अबसोसित कर लेता है यही बात है फिर देखिए से निकलने वाली प्रावेगनी किर्णे हमारे सरीर पर सीधे पड़े तो हमें तवचा के इंसर जैसी बीमारिया हो सकती है तो उसको कई एक तरह की विमारिया हो सकती है इनहीं विमारियों से हमारी रक्षा करने का काम ओजोन परत करता है इसलिए कहा जाता कि ओजोन परत प्रिथवी पर जीवन को बनाए रखने के लिए अत्यन तावस्यक है यानि कि कहने का मतलब यह है कि अगर प्रिथवी पर यह बात ध्यान में रखिएगा उसके बाद अगले स्लाइड को दिखिए कि वर्तमान समय में निरंतर बढ़ती वी जनसंख्या की कारण प्राकिर्तिक संसाधनों पर दवाब बढ़ता जा रहा है यहीं कि अभी के समय में दिखेगा कि रेगुलर हम लोग चीजों का यूज ज और इसन संख्या के वज़य से इसका चीजों का यूज जादा हो रहा है और इससे अपरण परत का छै भी होता जा रहा है यहीं जो मानव के दवारा प्रियूग प्रियों गया चीजों का वो नल rokشر से कई अनावश्यक्त हो रहा ना यानिके जो जरूरी नहीं है उससे भी जया तक किया जा रहा रहा है तो इससे क्या हो रहा है कि ओजोन परत में आप छेद होने लगा थो यहीं एक महत्पुन वादों को उसके बाद आजिए अब इसके अगले टॉपिक को समझे कि ओजोन परत शरन का मतलब क्या होता है यानि कि यह जो टॉपिक है इसका मतलब क्या है पहले तो हम ओजोन परत आपको बता है कि यह प्रिथवी के उपर पाया जाता है अब देखे ओजोन परत का मतलब क्या है तात्पर ही क्या है अब उसको समझते चलिए ठीक है तो देखिए ओजोन परत चरन का तातपर है उपरी वायू मंदल में मौजूद ओजोन परत का पतला होने से यानि हमने पताया था कि देखिए ये प्रिथवी आपकी है प्रिथवी के ऊपर एक ओजोन लेयर पाया जाता है इस तरह का लेयर जो कि 24 किलोमेटर तक जो है ठीक है इसको भी ध्यार में रखिएगा उसके बाद दिखी अगला टॉपिक समझी वर्तमान समय में ऑजोन परत चरन हमारे लिए एक चिंता काविसे है और परत के चरन के लिए जिम्यदार कारक निम लिखी थे हैं यानि कि इसके लिए कई ये कारक है जो कि ऑजोन परत को यानि ओजोन परत में छेद हो रहा है उसके लिए कई कारण है, ठीक है, मतलब जान लीजिए, आप इसको इस तरह समझे, कोई युद्ध होता है, कोई दो मतलब गूट में, तो उसके लिए कई एक कारण होता है, तो ठीक वैसे ही, ओजोन परत के जो लेयर है, उसका पतला जो क्लोरो-फॕलोरो कारवन, क्लोरो-फॕलोरो-ट क्लोरो-फॕलोरो-चेडोल क्लोरो प वहता है, मतलों कारण की करण बेंट परत है, यह धाज कारण करण कुलोरो-फ्ट्रोरो-कारण का इसको धियान रखेगा जो jay तो आद रखेगए कि I का परियोग कहां कहां होता है तो रेफ्रीजिरेटर एर कंडिसर नर और इस्प्रे एरोसोल देखिए पाठली पुत्रा में क्या पुछा था कि ओजोन परत के जो पतन है यानि च्छरन है उसके परमुक कारण कौन है तो यहीं होगा तो पहला ओजोन परत के पतन का यानि च्छरन का या उसके पतला होने का कारण बता दिये इसके बाद दूसरा देखिए अगनी सामक रॉकेट यानि नियमित रॉकेट जो परिक्षन होता ना यहीं रॉकेट परिक्षन आप देखिएगा कभी-कभी होता ना चंदरियान पर रॉकेट चला गया या चंद्रमा पर गया यह सुरी के और बिट में अभी चंद मतलब रॉकेट परिक्षन हो यह कोई दिकत नहीं है लेकिन कुछ समय के अंतराल के बाद हो तो ज्यादा ठीक रहेगा ठीक है अगर एदम रेगुलर होते रहेगा तो वो गलत है ठीक इसको भी ध्यान रुखिएगा सोद के माध्यम से यह पता चला है कि और यहमित रॉकेट परिक्षन के कारण उससे निकलने वाले CFC ओजोन परत के छरण का परमुकारण बनता है तो इसको भी ध्यान भी रुखिएगा यानि और रॉकेट परिक्षन किया जाएगा तो उससे भी CFC गैस इंकलता है यानि क् कि प्रिधिभी है प्रिधिक कारण है ज्ला मुखी ज्व अला मुखी के विस्फूर्त जो तान प्रिधिभी के नीचे से होता है इसे कई यह गैसे बाहर निकलती है और यह भी एक तरदसे परियावरन लान का परमुकारण है इसको भी ध्यान में रखिए हैं तो उसका हमारी जीमन पर क्या प्रभाब परता है अब उसको रिखिए तो मानव स्वास्त पर पहला प्रभाब जो पड़ता है जैसे इससे तोचा के चनन हो जाए उसका एक तरह से ओजोन पतला हो जाए और प्रावेगनी किरन जो है सुरी से निकलने वाला प्रावेगनी किरन वह हमारे सरीर पर डेरिक्ट आके पड़े तो इससे क्या होगा हमको त्वचा के इंसर हो सकता है आंख से समझनीद बिमारी हो सकता है ठीक है इसको भी धियान में रखेगा इसके कारण क्या होता है तोचा केंसर होगा मायोपिया जो कि आंख में होता है मोतियबी वह हो जाएगा जल्दी बुढ़ापा आ जाएगा प्रतिरोधक छमता का हरास हो जाएगा इन सभी समस्याओं का सामना हम लोगों को करना पड़ सकता है अर्म इसको भी देख लीजिए पेड़ पोधों पर ओजन चरत का घातक प्रभाव परता है जैसे ही इसके कारण पेड़ पोधे के जो ब्रिधी है यानि जो उसका विकास होता है वह रूख जाएगा फूल उसमें जो आते हैं वह रूख जाएगा प्रकास समसिलेशन की क्रिया ज इतना जीव है उसके लिए भी खाने पीने का चीज उसी के अंदर रहता है समुद्र में तो ठीक है तो इसके विकिर्ण से यानि कि दखिए जो डैरेक्ट सुरिका प्रभाव प्रकास अगर समुद्र में पढ़ेगा तो उसका प्रभाव यह पढ़ेगा न कि समुद्र में जो पाये जाने वाले हैं phytoplankton, जो होता है न, phytoplankton, ये इसको ध्यान रगे, phytoplankton, ये क्या होता है, ये मचलियों का एक तरज से भोजन होता है, ठीक है, तो उससे क्या होगा न, ये मर जाएगा, यानि इस पे दूस्प्रभाब पढ़ेगा, किस पे, तो phytoplankton के उपर, तो ये इस पर प्रभाब जब पढ़ेगा, तो मचलियां इसको खाएगी, तो मरने लगेगी, तो यानि देखिए, समुद्री जीव पर भी इसका प्रभाब पढ़ता है, कि समुद्र में रहने वाले जीव जन्तु भी मरने लगेंगे, ठीक है, अगर गलत चीज कोई खाए घर और जानि ılहेगा। जो छ चेद हो रहा है, उसको उससे बचानी की क्या-कया उपाया, है अब उसको पहला उपाय है, ओज नुकसान पहुचाने वाले पदारतों का उप्योग कम करना होगा, जानि कि तेखिए ओउन परत को जो नुकसान पहुचाता है, वैसे पदारतो का कम यूज करिए तभी इसका यह बच पाएगा दूसरा उधारन के लिए जैसे रेफ्रीजिरेटर है एर कंडिशनर है जिससे निकलता है CFC गैस यह निकलता है तो उसका जिस जिस चीज में ज्यादा क्लोरो फ्लोरो कारवन गैस निकलता है उसका यूज ही कम कर दीजिए तो तो क्या होगा ओजोन परत का च्छरण जो है वो अपने आप कम हो जाएगा ठीक इसको ध्यान में रखिएगा उसके बाहां जो की बड़ी संख्या में ग्रिन हाउस इफेक्ट जो आपको अगले वीडियो में हम पढ़ाएंगे ग्रिन हाउस एफेक्ट क्या है तो उसमें य ये बहुत घातक हो जाता है तो ठीक वैसे ही उन विसेले गैसों के मिल जाने से भी ये जो ओजोन परत का जो छरन है वो होता है ठीक है तो उसका भी यूज कम करना होगा यानि वाहनों का यूज भी कम करना होगा जिससे की विसेली गैसे निकलती है ऐसे वाहनों का यूज कम क करना चाहिए ठीक तो इससे क्या होगा ओजोन परत का छरण जो है वो कम हो पाएगा उसके बाद अगला जो इसका प्रयास जो किया जा रहा है तो देखें लोगों के भी जागरुकता पहुचाने के लिए 16 सितंबर 1987 से प्रते एक साल ओजोन दिवस के रूप में 16 सितंबर को उनको ये बात पता चले कि ओजोन लेयर हमारी प्रिथवी के उपर है जिसका अगर चरण हो जाएगा यहने उसमें अगर छेद हो जाएगा तो वो हमारे लिए घातक होगा और लोगों को ये भी बताना कि आप रेफ्रिजिरेटर उसके बाद एयर कंडिशनर इन सभी चीज किया जाता है इसको ध्यान रखिएगा उसके बाद के मौनेटरियल प्रोटोकॉल मौनेटरियल प्रोटोकॉल जो है यह भी ओजोन लेयर से समंधी थे ठीक है इसको ध्यान रखिएगा आप से पूछेगा मौनेटरियल प्रोटोकॉल किसके समंध में लिया गया या लाया ग कि मोनेटरियल प्रोटोकॉल इसलिए आया था कि ओजोन परत का जो छरन हो रहा है उसको रोका जा सके इसका मुख्यू देश्थ था कि CFC जो गैस होता है जो निकलता है हमारी कारियों से जैसे कि रेफ्रेजरेटर या फिर कोई भी एयर कंडिशनर इन तमाम चीजों से उसको क कum का करना यहनि कि CFC गैस का यूज जो है उसको कम करना यहनि क्लोरो फिलोरो कार्वन गैस हम लोग कम यूज करें इसलिये इस चदर तो इतनी चीजह आपको ध्यान में रखनी है, आपके ओजोन परत को लेकर देखिए, बहले ही ये वीडियो छोटा है, लेकिन ये वीडियो बहुत कामका है, क्यों? तो इसमें हर चीज बता दिये, कैसे कैसे चीजे आपको लिखना है, सजाना कैसे है आपको एंसर को, ऐसे ही ठीक है, इसको इधर इधर करिएगा, मत पहले कोई बच्चा देखते हैं, एंसर अपना लिखता है, तो वो पहले परभावे लिख देता है, फिर बाद में कारण लि होगिएगा, उससे ये टौपिक पूरा नहीं होगा, इसलिए अधूरा, आधा अधूरा काम नहीं करना है, आपको पूरे टौपिक को खतम करने का प्रयास करना है, वीडियो छोटा है, लेकिन काम का है, अगर इसको देखेएगा, तो आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं ने वीडियो में तो तक्लिय धन्यवाद